हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज की तारीख है 10 जुलाई 2024। आज के करंट अफेयर क्वेश्चन और lallantop प्रश्नों में आप सभी का स्वागत है। बच्चों आज हम पढ़ेंगे मेधांश सीरीज का पार्ट 10। मेधांश सीरीज का पार्ट 10 पढ़ेंगे, जिसमें आप सभी को 30 जी के जी एस क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो 30 जी के जी एस क्वेश्चन आज हम पढ़ने वाले हैं मेधांश सीरीज के पार्ट 10 में, और 10 जुलाई के करंट अफेयर को सॉल्व करेंगे, जिसमें आप सभी को 10 करंट अफेयर क्वेश्चन और साथ में जो है 40 से 50 lallantop प्रश्न देखने को मिलेगा। तो इस पूरे क्लास में आप सभी को 80 से 90 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे 30 से 35 मिनट में। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ स्टूडेंट वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट जरूर करें। तो 10 जुलाई का पहला करंट अफेयर क्वेश्चन हमारा है, हाल ही में पोलारिस डॉन मिशन लॉन्च करने की घोषणा किसने करी है? तो पोलारिस डॉन मिशन लॉन्च करने की घोषणा किसने करी है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा option B SpaceX. Polaris Dawn mission अगर पूछे लॉन्च करने की घोषणा किसने करी है तो स्पेस एक्स ने करी है। और स्पेस एक्स कंपनी के अगर पूछे मालिक कौन है तो एलन मस्क जो है स्पेस एक्स कंपनी के मालिक हैं। इसको क्यों लॉन्च किया जा रहा है? क्योंकि वाणिज्यिक स्पेस वॉक यानी कि स्पेस में अगर कोई वॉक करना चाहता है, टहलना चाहता है, घूमना चाहता है, तो उसके लिए जो है एलन मस्क के द्वारा एक मिशन शुरू किया गया है, पोलारिस डॉन मिशन। तो इसमें आप सभी के पास अगर पैसे हैं तो इसकी जो है जर्नी स्टार्ट हो जाएगी 31 जुलाई से, यानी कि 31 जुलाई से आप सभी अगर स्पेस में वॉक करना चाहते हैं, टहलना चाहते हैं, तो पोलारिस डॉन मिशन के तहत आप टहल सकते हैं। तो इस मिशन को लॉन्च किसने किया है? स्पेस एक्स ने लॉन्च किया है। अगर पूछे कि यह मिशन, मिशन जो है किस रॉकेट से लॉन्च किया जाएगा, तो लॉन्च अगर पूछे किस मिशन से किया जाएगा तो स्पेस एक्स से। रॉकेट पूछे किस रॉकेट से लॉन्च किया जाएगा तो फॉल्कन 9 रॉकेट से लॉन्च किया जाएगा। तो ये हमारा पूरा पहला करंट अफेयर समाप्त होता है। lallantop प्रश्न में देखते हैं, केंद्र सरकार ने किस माह को राष्ट्रीय पोषण माह घोषित किया है? तो सितंबर माह को किया है। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में देश की पहली ऊर्ध्वाधर पवन सुरंग कहाँ स्थापित की गई है? तो हिमाचल प्रदेश के बकलोह स्थित स्पेशल फोर्स ट्रेनिंग स्कूल में ऊर्ध्वाधर पवन सुरंग की स्थापना की गई है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने दुनिया के सबसे बड़े ध्यान केंद्र सर्वेद महामंदिर का शुभारंभ कहाँ किया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा वाराणसी में किया है। हाल ही में दुनिया के सबसे बड़े कार्यालय डायमंड बॉस का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो यह सूरत गुजरात में किया गया है। दूसरा प्रश्न हमारा, हाल ही में मानव उपभोग के लिए 16 कीटों के उपयोग की मंजूरी किसने दी है? यानी कि मानव जो है अब क्या खा सकता है? कीटों को खा सकता है। तो इसमें 16 कीटों को खाने के लिए किसने मंजूरी दे दी है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, सिंगापुर सरकार ने ऐसा किया है।
तो सिंगापुर ने 16 प्रकार के कीटों को जो है मानव उपभोग में मंजूरी के मतलब खाने के लिए मंजूरी दे दी है। तो सिंगापुर की सरकार ने 16 प्रकार के कीड़े मकोड़ों को खाने के लिए मंजूरी दे दी है, जैसे कि झींगुर हो जाता है, रेशम के कीड़े हो जाते हैं और ये टिड्डे हो जाते हैं। इन सभी को खाने के लिए मानव उपभोग में किसने मंजूरी दे दी है दे दी है? तो सिंगापुर सरकार ने दे दी है। तो ये आपको याद रखना है। तो दूसरा प्रश्न हमारा यहाँ से कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट देखते हैं कि डेनमार्क ने अभी हाल ही में अश्वगंधा, जिसे क्या कहते हैं, तो विश्व स्तर पर इसे कहते हैं बिथानिया सोमनीफेरा, बिथानिया सोमनीफेरा को अश्वगंधा कहते हैं। इसे अभी डेनमार्क सरकार के द्वारा क्या कर दिया गया है, बैन कर दिया गया है। तो इसे आप यहाँ से याद रखेंगे। अगर बात करते हैं सिंगापुर के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं, तो लॉरेंस वोंग बने हैं। ये सिंगापुर के नए प्रधानमंत्री बने हैं, इसे आप याद रखेंगे। 16 प्रकार के कीटों का उपयोग करने के लिए किस सरकार ने मंजूरी दी है, तो सिंगापुर की सरकार ने मंजूरी दे दी है। नेक्स्ट प्रश्न हमारा है, हाल ही में किस देश के अनाक क्राकातोआ ज्वालामुखी में शक्तिशाली विस्फोट हुआ है? तो अनाक क्राकातोआ ज्वालामुखी इंडोनेशिया का है। शेर जिसने चांदनी पी ली आत्मकथा किसकी है? तो यह इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ जी की आत्मकथा है, शेर जिसने चांदनी पी ली। तीसरा प्रश्न, अच्छा दो और है। चौथे पैरा एशियाई खेल 2023 में भारत ने कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? तो चौथे एशियाई पैरा खेल में 2023 में भारत ने कुल 29 गोल्ड मेडल जीते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा है, हाल ही में किस भारतीय को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? तो ये ऑन्कोलॉजिस्ट हैं जिनका नाम है डॉक्टर रवि कन्नन जी को 2023 का रेमन रेमन मैग्सेसे अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तीसरा प्रश्न है, हाल ही में भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम का नया कोच किसे नियुक्त किया गया है? तो भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम का नया कोच बनाया गया है ऑप्शन डी गौतम गंभीर जी को। इसकी व्याख्या देखें तो गौतम गंभीर जी को भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम का नया कोच बनाया गया है। इनसे पहले अगर पूछे भारतीय टीम के कोच कौन थे तो राहुल द्रविड़ थे। तो राहुल द्रविड़ के स्थान पर अब कौन आ गए हैं? तो ये आ गए हैं गौतम गंभीर जी। ठीक है, जो अगर बात करते हैं ये कौन है, तो ये वर्तमान में अगर पूछा जाए तो ये के के आर के जो है ये कोच भी थे। तो और जो है के के आर यानी कलकत्ता नाइट राइडर्स 2024 का जो है I P L जीत जाता है, I P L जीतता है। और अगर पूछे किसे हराकर, तो हैदराबाद को हराकर कलकत्ता नाइट राइडर्स जो है 2024 का I P L जीत जाता है। ठीक है, तो गौतम गंभीर कौन बन गए हैं? भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के नए कोच बना दिए गए हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा है, आईपीएल नीलामी 2024 में खरीदे गए सबसे महंगे खिलाड़ी कौन है? तो मिचेल स्टार्क हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा है दूसरा, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया है? तो यह प्रदान किया गया है सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी को। इनका पूछे खेल कौन सा है? तो इनका खेल है बैडमिंटन। कौन सा खेल है? तो इनका खेल है बैडमिंटन। हाल ही में professional golf tour of India के अध्यक्ष पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो कपिल देव जी को नियुक्त किया गया है।
प्रतिवर्ष राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो यह उनतीस जून को मनाया जाता है। और किसके हैप्पी बर्थडे पर मनाया जाता है? तो पीसी महालनोबिस जी के हैप्पी बर्थडे पर मनाया जाता है। और इन्हीं के मॉडल पर दूसरा पंचवर्षीय योजना जो स्टार्ट हुआ था उन्नीस सौ छप्पन से लेकर उन्नीस सौ इकसठ के बीच में चला था। तो ये दूसरा पंचवर्षीय योजना अगर पूछे किस मॉडल पर आधारित है तो पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित है। नेक्स्ट हमारा चौथा प्रश्न है, हाल ही में एक्सिओम फोर मिशन के तहत इसरो के दो गगनयान अंतरिक्ष यात्रियों को प्रशिक्षित करने की घोषणा की गई है। तो इसरो के दो गगनयान अंतरिक्ष गगनयान अंतरिक्ष यात्रियों को प्रशिक्षित करने की घोषणा की गई है किस मिशन के तहत? तो एक्सिओम मिशन के तहत ऐसा किया गया है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा, ये मिशन अगर पूछे किससे संबंधित है तो नासा से संबंधित है। एक्सिओम मिस एक्सिओम फोर मिशन अगर पूछे कौन लॉन्च करने वाला है तो यह नासा लॉन्च करने वाला है। और इसमें जो है अगर पूछे कौन सहयोग कर रहा है तो इसमें सहयोग कर रहा है इसरो। और इस इस एक्सिओम मिशन के तहत अंतरिक्ष यात्रियों के ट्रेनिंग के लिए एक्सिओम फोर मिशन शुरू किया गया है। और इस मिशन, इस ट्रेनिंग के तहत जो है गगनयान मिशन में दो व्यक्तियों को शामिल किया गया है जिन्हें अभी हाल ही में ट्रेनिंग दिया जाएगा। किस मिशन के तहत ट्रेनिंग दिया जाएगा? तो एक्सिओम मिशन के तहत ट्रेनिंग दिया जाएगा। और यह मिशन किसका है? नासा का है। और इसकी, और इसमें हेल्प कौन कर रहा है? तो इसमें हेल्प ही इसरो कर रहा है। तो आप सभी को पता है कि भारत का पहला मानवयुक्त अंतरिक्ष मिशन कौन सा होने वाला है? तो यह गगनयान मिशन होने वाला है, जिसके तहत जो है भारत पहली बार मानवयुक्त अंतरिक्ष मिशन में जाने वाला है, जिसके तहत जो है चार अंतरिक्ष यात्रियों को गगनयान मिशन के तहत भेजा जाएगा, जिसमें चार व्यक्तियों का नाम आप सभी याद रखेंगे। एक तो है कमांडर प्रशांत नायर, दूसरे हैं अजीत कृष्णन, तीसरे हैं अंगद प्रताप, और इसके बाद चौथी बात करें तो ये इंपॉर्टेंट नाम हो जाता है बिग कमांडर अगर पूछे कौन है तो शुभांशु शुक्ला जी है। तो सबसे इंपॉर्टेंट यही है चारों व्यक्तियों में अगर नाम याद रखना है तो शुभांशु शुक्ला जी का जरूर याद रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न हमारा है, हाल ही में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के पहले संग्रहालय चैडविक हाउस का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा शिमला। शिमला किसकी राजधानी है? तो हिमाचल प्रदेश की राजधानी है। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में भारत की सबसे बड़ी तेंदुआ सफारी कहाँ प्रारंभ हुई है? तो बन्नेरघट्टा बायोलॉजिकल पार्क में स्थापित हुई है। और यह कहाँ पर है? तो यह बेंगलुरु में है। कहाँ है? तो यह बेंगलुरु में है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का सौवां पूर्ण सदस्य कौन बना है? तो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का सौवां पूर्ण सदस्य कौन बना है? पराग्वे बना है, ये आपको याद रखना है। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की अगर पूछे स्थापना कब हुई थी तो दो हज़ार पंद्रह में हुआ था। और इसकी स्थापना अगर पूछे किसने किया था तो इंडिया और फ्रांस ने मिलकर किया था। इंडिया और फ्रांस ने मिलकर अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की स्थापना की थी। पांचवा प्रश्न है, हाल ही में किस देश के माउंट एटना और स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ है? तो ये दोनों ज्वालामुखी अगर पूछे किस देश के हैं तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, इटली के हैं।
माउंट एटना और स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी, ये दोनों ज्वालामुखी कहाँ के हैं? ये दोनों ज्वालामुखी इटली के हैं। एक पूछे जो माउंट एटना है ये किस द्वीप पर स्थित है? तो यह सिसिली द्वीप पर स्थित है। और जो स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी है ये पूछे कहाँ में स्थित है? तो यह भूमध्य सागर में स्थित है। इसी वजह से इसे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ भी कहते हैं। अभी इन दोनों ज्वालामुखियों में क्या हुआ है? विस्फोट हुआ है। तो दोनों का संबंध कहाँ से हो जाएगा? इटली से हो जाएगा। इसके बाद एक और ज्वालामुखी याद रखेंगे, इसमें विस्फोट नहीं हुआ है लेकिन याद रखेंगे कहाँ पाया जाता है। तो विसुवियस ज्वालामुखी अगर पूछे कहाँ पाया जाता है तो ये भी इटली में पाया जाता है। इटली की राजधानी पूछे क्या है? तो इटली की राजधानी रोम है। और रोम पूछे किस नदी के किनारे स्थित है? तो टाइबर नदी के किनारे स्थित है। यहीं रोम में ही अगर पूछे किसका मुख्यालय स्थित है तो एफ ए ओ का मुख्यालय है। एफ ए ओ का फुल फॉर्म होता है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, इसका फुल फॉर्म होता है। इसका मुख्यालय रोम में है। और पूछे इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था। नेक्स्ट है इटली से संबंधित जी सेवन दो हज़ार चौबीस का आयोजन अभी हाल ही में कहाँ हुआ है? तो यह इटली में हुआ है, तो इसे आप याद रखेंगे। जी सेवन की अध्यक्षता अभी हाल ही में कहाँ हुई है? इटली में। इसके बाद बात कर, बात करते हैं इटली की राष्ट्रपति, महिला राष्ट्रपति, पहली बार कोई महिला बनी है इटली की राष्ट्रपति, उनका नाम क्या है? जॉर्जिया मेलोनी है। नेक्स्ट प्रश्न हमारा है, हाल ही में चर्चा में रहे त्रिप पहले हाल ही में चर्चा में रहे त्रिपक्षीय बहुराष्ट्रीय क्षेत्रीय अभ्यास फ्रीडम एज का संबंध किससे है? तो यह कैसा है? त्रिपक्षीय बहुराष्ट्रीय अभ्यास है, ये आपको याद रखें, याद रखना है और इसका नाम है फ्रीडम एज। तो फ्रीडम एज में पूछे कौन कौन से देशों ने भाग लिया है? यूएसए, जापान, दक्षिण कोरिया, इन तीन देशों ने भाग लिया है। हाल ही में आरबीआई ने डिजिटल भुगतान इंटेलिजेंस प्लेटफॉर्म स्थापित करने के लिए किसकी अध्यक्षता में समिति का गठन किया है? तो एपी होता कमेटी के आधार पर जो है आरबीआई ने डिजिटल भुगतान इंटेलिजेंस प्लेटफॉर्म की स्थापना की है। हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने मंदिरों का संग्रहालय बनाने की मंजूरी कहाँ दी है? तो मंदिरों का संग्रहालय कहाँ बनेगा? अयोध्या में बनेगा और यहीं पर जो है पूरे भारत के मंदिरों का इतिहास कलेक्ट किया जाएगा। हाल ही में भारत के पहले एआई विश्वविद्यालय जिसका नाम है यूनिवर्सिटी एआई यूनिवर्सिटी के कुलपति पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो भारत के पहले एआई यूनिवर्सिटी के कुलपति कौन बनाए गए हैं? साइमन मॉक बनाए गए हैं। छठवां प्रश्न हमारा है, हाल ही में यूनेस्को के मानव और जीवमंडल कार्यक्रम की अंतर्राष्ट्रीय समन्वय परिषद की छत्तीसवीं सत्र कहाँ आयोजित हुआ है? तो सत्रहवीं छिहत्तरवीं सॉरी छत्तीसवीं सत्र जो है कहाँ आयोजित हुआ है? तो यह मोरक्को में हुआ है। इसकी व्याख्या देखें तो मानव और जीवमंडल कार्यक्रम, इसकी स्थापना पूछे कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था। किसके द्वारा? तो यूनेस्को के द्वारा इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर में की गई थी। मानव और जीवमंडल कार्यक्रम की छत्तीसवीं सत्र की बैठक अगर पूछे कहाँ पे हो रहा है तो मोरक्को में हो रहा है। मोरक्को के किस शहर में? तो अगादीर शहर में मानव और जीवमंडल की छत्तीसवीं कार्यक्रम की बैठक हो रही है अगादीर शहर में। इसमें जो है ग्यारह नए बायोस्फीयर रिजर्व को शामिल किया गया है, जो कि ग्यारह नए देशों, जो कि ग्यारह देशों के हैं। भारत के इसमें कोई भी शामिल नहीं है। लेकिन अगर बात करें कि मानव और जीवमंडल कार्यक्रम में अब तक भारत के कितने बायोस्फीयर शामिल हैं, तो बारह बायोस्फीयर रिजर्व इसमें शामिल हैं, ये आपको याद रखना है। अगर पूछे पहला कौन सा है तो पहला नीलगिरी है, और नवीनतम पूछे कौन सा है तो नवीनतम है पन्ना टाइगर रिजर्व। नीलगिरी पूछे किस राज्य में है तो यह तमिलनाडु में है। और वहीं पूछे कि पन्ना टाइगर रिजर्व किस राज्य में है तो यह मध्य प्रदेश में है। अगर पूछे कि भारत में कुल कितने बायोस्फीयर रिजर्व हैं तो भारत में कुल अट्ठारह बायोस्फीयर रिजर्व हैं। पहला जो बायोस्फीयर रिजर्व यूनेस्को में शामिल था वह नीलगिरी और नवीनतम पन्ना है। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है, हाल ही में सफाई अपनाओ बीमारी भगाओ पहल किसने प्रारंभ करी है? आवास एवं शहरी विकास मंत्रालय ने प्रारंभ करी है और इसके मंत्री पूछे कौन है तो इसके मंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में अठारहवीं लोकसभा के अध्यक्ष पद पर किसे चुना गया है? तो ओम बिरला जी को चुना गया है। हाल ही में चर्चा में रहा पारस्परिक रसद समझौता रेलोस का संबंध किससे है? तो रेलोस का संबंध है इंडिया और रूस से संबंधित है। सातवां प्रश्न है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी को किस देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Order of Saint Andrew Apostle the First Call से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा रूस। अभी जो है कुछ दिनों पहले प्रधानमंत्री मोदी जी कहाँ गए हैं? रूस में गए हैं, ठीक है। तो रूस का एक अवार्ड है जिसका नाम है Order of Order of Saint Andrew Apostle the First Call. तो ये कहाँ का अवार्ड है? यह रूस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। आप सभी इतना याद रखेंगे, ऑर्डर ऑफ सेंट एंड्रयू इतना याद रखेंगे, याद हो जाएगा। Order of Saint Andrew award अगर पूछे यह कहाँ का है तो यह रूस का है, और रूस का यह कैसा अवार्ड है तो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। तो यह किसे दिया गया है? तो भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी को दिया गया है। और रूस के प्रधानमंत्री अगर पूछे कौन है, सॉरी रूस के राष्ट्रपति कौन है तो व्लादिमीर पुतिन है। ये आपको याद रखना है। और मोदी जी को जो है Order of Saint Andrew award से सम्मानित किया गया है। इस अवार्ड की अगर पूछे शुरुआत कब की गई थी तो वो सोलह सौ अट्ठानवे में किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? तो सेंट एंड्रयू के द्वारा किया गया था, जो कि रूस के संरक्षक संत हैं। तो इन्हीं की याद में यह अवार्ड शुरू किया गया है। और दो हज़ार चौबीस में यह अवार्ड किसे दिया गया है? तो प्रधानमंत्री मोदी जी को दिया गया है। अभी नेक्स्ट ईयर जो है, पिछले साल जो है Greece, France, Papua New Guinea, Fiji, Palau, इन सभी देशों के सर्वोच्च नागरिक सम्मान जो है अगर पूछे किसे दिया गया है तो यह दिया गया था मोदी जी को, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं राष्ट्रपति जी, जो हमारे देश की सर्वोच्च राष्ट्रपति हैं, जिनका नाम है द्रौपदी मुर्मू जी। द्रौपदी मुर्मू जी को अगर पूछे कोई किस देश का अवार्ड दिया गया था तो सूरीनाम का अवार्ड दिया गया था, जो कि ऑर्डर ऑफ येलो स्टार नाम से जाना जाता है।
नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में vice of chief vice chief of army staff के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो यह नियुक्त किया गया है एन एस राजा सुब्रमण्य जी को नियुक्त किया गया है। जबकि पूछे आर्मी चीफ कौन है तो उपेंद्र द्विवेदी जी हैं, और वहीं पूछे वाइस चीफ ऑफ आर्मी कौन है तो एन एस राजा सुब्रमण्य जी हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में छियालीसवीं अंतर्राष्ट्रीय चीनी संगठन परिषद की बैठक कहाँ पर प्रारंभ हुई है? तो यह प्रारंभ हुई है नई दिल्ली में। हाल ही में डब्ल्यू टी टी कंटेंडर लागोस 2024 का महिला एकल खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है? तो श्रीजा अकुला हैं, और इनका संबंध पूछे किस खेल से है तो टेबल टेनिस से ये संबंधित है। नेक्स्ट प्रश्न हमारा है आठवां, हाल ही में टाटा पावर ने हाल ही में टाटा पावर ने घर घर सोलर योजना कहाँ प्रारंभ करी है? तो यह उत्तर प्रदेश में प्रारंभ करी है। घर घर सोलर परियोजना, घर घर सोलर परियोजना अगर पूछे किसने शुरू किया है तो टाटा पावर ने शुरू किया है। यह कहाँ शुरू किया गया है? तो यह उत्तर प्रदेश के वाराणसी जिले से शुरू किया गया है। ये आपको याद रखना है कि सोलर पैनल को सो, अगर सोचे कि पूछे क्यों शुरू किया गया, क्योंकि पर्यावरण को देखते हुए 2070 में जो है भारत ने अपना लक्ष्य रखा है जीरो कार्बन इमिशन का, ठीक है। तो भारत के द्वारा अगर पूछे कार्बन इमिशन का लक्ष्य कब तक रखा गया है तो 2070 तक रखा गया है, यानी कि 2070 तक भारत जो है शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन में अपना योगदान रख लेगा 2070 तक। इसी को देखते हुए घर घर सोलर योजना टाटा पावर के द्वारा शुरू किया गया है, उत्तर प्रदेश के वाराणसी जिले से शुरू किया गया है। इसमें जो है अगर पूछे सहयोग या छूट कौन कौन देने वाला है तो टाटा पावर देगा और साथ साथ में केंद्र सरकार इसमें छूट देने वाली है। नेक्स्ट हमारा है, हाल ही में भारत के पहले ओलंपिक अध्ययन और अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो यह गुजरात में हुआ है। नेक्स्ट है, हाल ही में यूनेस्को की सूची में शामिल भारत का पहला साहित्यिक शहर कौन सा है? तो भारत का पहला साहित्यिक शहर जो यूनेस्को में शामिल हुआ है उसका नाम है कोझिकोड। और अगर पूछे संगीत में कौन सा यूनेस्को में शामिल हुआ है तो वह है ग्वालियर। यह है केरल का और यह है मध्य प्रदेश का, तो दोनों शहर आपको याद रखना है। नेक्स्ट बात करते हैं, हाल ही में टी ट्वेंटी विश्व कप में लगातार दो हैट्रिक लेने वाले दुनिया के पहले गेंदबाज कौन बन गए हैं? पेट कमिंस बन गए हैं। और ये किस देश के गेंदबाज हैं? तो ये ऑस्ट्रेलिया के गेंदबाज हैं। नौवां प्रश्न हमारा है, हाल ही में एआई द्वारा संचालित स्वास्थ्य बीमा उत्पाद एलिवेट किसने लॉन्च किया है? तो एलिवेट अगर पूछे किसने लॉन्च किया है तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी आईसीआईसीआई लोम्बार्ड ने। इसकी व्याख्या देखें तो एलिवेट क्या है? एआई संचालित स्वास्थ्य बीमा उत्पाद है। इसको पूछे किसने लॉन्च किया है तो एलिवेट को लॉन्च किया है आईसीआईसीआई लोम्बार्ड ने इसको लॉन्च किया है। क्यों लॉन्च किया है? क्योंकि मेडिकल इमरजेंसी होती है तो इसी में जो है इनफाइनाइट केयर की इनफाइनाइट केयर करने के लिए एलिवेट को लॉन्च किया गया है। यानी कि अगर दुर्घटना हो जाती है तो उसके लिए आप सभी को, अगर आप सभी इसमें जो है क्या करते हैं, बीमा करवाते हैं आईसीआईसीआई लोम्बार्ड में, तो आप सभी को पाँच लाख की क्लेम राशि भी उपलब्ध हो जाती है अगर मरीज को कुछ होता है तो। इसे आप याद रखेंगे। एलिवेट क्या है? एआई संचालित स्वास्थ्य बीमा उत्पाद है। किसने लॉन्च किया है? आईसीआईसीआई लोम्बार्ड ने लॉन्च किया है।
नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में ब्रिक्स खेल 2024 में भारत को पदक तालिका में कौन सा स्थान मिला है? तो ये आपको याद रखना है कि ब्रिक्स खे-, खेल 2024 अगर पूछे इसका आयोजन कहाँ पे हुआ है तो इसका होस्ट आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। इसमें भारत को अगर पूछे कौन सा स्थान मिला है तो भारत को आठवां स्थान मिला है। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2024 में गोल्डन कोंच पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो फिल्म का नाम है गोल्डन थ्रेट। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में अंकटाड की विश्व निवेश रिपोर्ट 2024 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत को पंद्रहवां स्थान मिला है। हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने लोकसभा प्रोटेम स्पीकर पद पर किसे नियुक्त किया है? तो भर्तृहरि महताब जी को नियुक्त किया है। नेक्स्ट प्रश्न आज का आखिरी करंट अफेयर है, हाल ही में गिग वर्कर्स विधेयक लाने वाला देश का दूसरा राज्य कौन सा है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा कर्नाटक। गिग वर्कर्स मतलब क्या होता है? गिग वर्कर्स मतलब होता है जो डिलीवरी बॉय होते हैं, जैसे पिज्ज़ा डिलीवरी होता है या फिर कोई सामान डिलीवरी करने आते हैं, जैसे फ्लिपकार्ट, अमेजन, जोमेटो या स्विगी, इन सभी पे जो है जो डिलीवरी बॉय होते हैं उन्हीं को गिग वर्कर्स कहा जाता है। तो इन्हीं के लिए जो है विधेयक लाया गया है और इस प्रकार का विधेयक लाने वाला पहला राज्य पूछे कौन सा था? तो राजस्थान था। जब राजस्थान के सीएम कौन हुआ करते थे? तो अशोक गहलोत जी हुआ करते थे। तो उस समय जो है गिग वर्कर्स विधेयक लाने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया था? राजस्थान। और अभी हाल ही में पूछे दूसरा राज्य कौन बन गया है राज्य राजस्थान के बाद? तो कर्नाटक बन गया है। ठीक है, तो गिग वर्कर्स किसे कहते हैं? डिलीवरी बॉय को कहते हैं। इनकी जो है सोशल सिक्योरिटी के लिए यह विधेयक लाया गया है, यह आपको याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न हो जाता है हमारा, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क द्वारा जारी सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट में शीर्ष स्थान किसे मिला है? तो भारत का पूछे एक सौ, भारत का एक सौ नौवां स्थान है। किसका? तो भारत का एक सौ नौवां स्थान है सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट में। जबकि पूछे पहला स्थान किसका है? तो पहला स्थान फिनलैंड का है। नेक्स्ट प्रश्न है, दुनिया का पहला एशियाई राजा गिद्ध संरक्षण और प्रजनन केंद्र कहाँ प्रारंभ होगा? तो यह महाराजगंज में प्रारंभ होगा, जो कि उत्तर प्रदेश का एक जिला है। हाल ही में टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में चार ओवर तीन मेडन तीन विकेट का अविश्वसनीय रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो लॉकी फर्ग्यूसन ने बनाया है। और ये कहाँ के बॉलर हैं? तो ये न्यूजीलैंड के बॉलर हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा है, हाल ही में सबसे अधिक पवन ऊर्जा स्थापित क्षमता के लिए किसे सम्मानित किया गया है? तो पवन ऊर्जा में अगर पूछे गुजरात को सम्मानित किया गया है, यानी कि पवन ऊर्जा सबसे ज़्यादा गुजरात में है। और वहीं बात करें सोलर एनर्जी के मामले में भारत का पहला स्थान किस राज्य का है? तो यह राजस्थान का है। नेक्स्ट देख लेते हैं मेधांश सीरीज पार्ट टेन, जिसमें आप सभी को तीस जी के जी एस क्वेश्चन मिलेंगे, जो कि आप सभी को तीस नंबर में मिल जाएंगे। वैसे देखा जाए तो कम से कम पचास से साठ जी के जी एस क्वेश्चन आप सभी को देखने को मिलता है। पहला प्रश्न हमारा है, यूएनओ की स्थापना कब हुई थी? तो चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को हुआ था। यूएनओ का मुख्यालय पूछे कहाँ पे है? तो मैनहट्टन द्वीप न्यूयॉर्क यूएसए में इसका मुख्यालय है। वर्तमान में पूछे यूएनओ में कितने देश शामिल हैं? तो एक सौ तिरानवे देश इसमें शामिल हैं। एक सौ तिरानवेवां देश यानी नवीनतम देश पूछे कौन सा है? तो साउथ सूडान, दक्षिणी सूडान है।
यूएनओ के पहले अगर अध्यक्ष पूछे कौन है, तो त्रिवेली हैं, और ये किस देश के हैं? तो ये नॉर्वे के हैं। और वर्तमान अध्यक्ष पूछे कौन है? तो एंटोनिया गुटारेस हैं, और ये कहाँ के हैं? पुर्तगाल के हैं। दूसरा प्रश्न हमारा है, शून्य रेखा किसके मध्य स्थित है? तो त्रिपुरा और बांग्लादेश के बीच में स्थित है। ठीक है, शून्य रेखा जो है अगर पूछे किसके बीच में स्थित है तो त्रिपुरा और बांग्लादेश के बीच में स्थित है। तो स्टूडेंट इस प्रकार से मैं थोड़ा सा आप सभी को बता देता हूँ, ये भारत का कौन सा राज्य हो जाता है? ये मेघालय हो जाता है। ठीक है, तो ये कौन सा राज्य हो जाता है? मेघालय हो जाता है। और मेघालय के बाद ये वाला जो राज्य पड़ता है ये कौन सा राज्य है? तो ये त्रिपुरा राज्य है। कौन सा राज्य है? त्रिपुरा राज्य है। और इसके बाद जो यहाँ पे पूरे चारों तरफ से घिरा हुआ है, तीनों तरफ से त्रिपुरा को घेर रखा है, तो ये कौन सा देश हो जाता है? तो ये देश हो जाता है बांग्लादेश। तो यहाँ पे देख सकते हैं बांग्लादेश और त्रिपुरा के बीच में जो है कौन सी लाइन स्थित हो जाती है, तो इन दोनों देशों के बीच में, इन दोनों मतलब इन दोनों के बीच में एक जीरो लाइन रेखा स्थित है। ठीक है, तो ये कौन सी रेखा है? जीरो लाइन रेखा। तो शून्य रेखा किसके मध्य है? तो त्रिपुरा और बांग्लादेश के बीच में स्थित है, यह याद रखना। नेक्स्ट प्रश्न हमारा है, शून्य गैस, अक्रिय गैस, नोबेल गैस कौन कौन सी हैं? तो आवर्त सारणी के अठारहवें वर्ग में शून्य गैस या अक्रिय गैस शामिल हैं। कौन कौन सी गैस हैं? Helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडान, ये सभी जो है अक्रिय गैस हैं। नेक्स्ट है, द्रव अवस्था में पाई जाने वाली अधातु कौन सी है? तो अधातु जो है द्रव अवस्था में ब्रोमीन पाई जाती है, जबकि द्रव अवस्था में पूछे धातु कौन सी पाई जाती है? पारा पाई जाती है, और इसका अगर सूत्र पूछे तो एच जी है। नेक्स्ट है, सिक्किम की स्थापना अगर पूछे कब हुआ था तो 1975 में हुआ था। वहीं बात करें मेघालय, मणिपुर और त्रिपुरा की स्थापना 21 जनवरी 1972 को हुआ था। नागालैंड की स्थापना 1 दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को हुआ था। अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम की स्थापना उन्नीस सौ सत्तासी में हुआ था। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है, एक्सरे की खोज किसने करी थी? तो रांटजन ने करी थी, जिन्हें भौतिक का पहला नोबेल पुरस्कार भी प्राप्त हुआ था। रक्त समूह की खोज पूछे किसने किया था? तो कार्ल लैंडस्टीनर ने रक्त समूह की खोज करी थी। अगर पूछे सर्वग्राही किसे कहते हैं? तो सर्वग्राही यानी कि जो सबका खून ले सकता है, हर एक ग्रुप का, उसे ए पॉजिटिव कहते हैं। और सर्वदाता किसे कहते हैं? यानी कि सभी को जो है यह खून दे सकता है, सभी वर्गों को, तो इसे कहते हैं ओ माइनस। नेक्स्ट हमारा है, स्वेज नहर किसको जोड़ता है? तो स्वेज नहर जो है लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ता है। तो यहाँ पे मान लीजिए ये भूमध्य सागर है, इसके बाद इसके नीचे जो है ये लाल सागर है। ठीक है, तो लाल सागर ये हो जाएगा, भूमध्य सागर ये हो जाएगा। इसके बीच में पूछे कौन सी नहर है? तो स्वेज नहर है। स्वेज नहर पर अगर पूछे अधिकार किसका है? तो मिस्र का है। नेक्स्ट प्रश्न है, सर्वोत्तम गुणवत्ता वाला कोयला कौन सा है? तो एंथ्रेसाइट है। अगर पूछे कोयला कितने प्रकार का होता है? तो चार चार टाइप का होता है। सबसे बेस्ट कोयला एंथ्रेसाइट होता है। भारत में सबसे ज़्यादा पूछे कौन सा कोयला पाया जाता है? तो बिटुमिनस पाया जाता है। महाजनपदों की अगर पूछे कुल कितनी संख्या है? तो महाजनपदों की कुल संख्या थी सोलह। एकमात्र महाजनपद जो दक्षिण भारत में पाया जाता था उसका नाम है अस्मक, जो कि किस नदी के किनारे पर स्थित था? तो गोदावरी नदी के किनारे पर स्थित था। और अस्मक की राजधानी पूछे क्या है? तो इसकी राजधानी थी पोतन या पोतली।
कर्क रेखा भारत के किन राज्यों से गुजरता है? तो भारत के आठ राज्यों से गुजरता है। क्रम से याद रखेंगे, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम। तो ये आठ राज्य हैं जो कि वेस्ट से ईस्ट की तरफ स्थित हैं। ये आपको क्रम याद रखना। कितने राज्य हैं टोटल? आठ राज्य हैं। नेक्स्ट प्रश्न हो जाता है, अंतःकरण की स्वतंत्रता का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 25 में है। राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में कौन-कौन शामिल होते हैं? तो इलेक्टेड एमपी और इलेक्टेड एमएलए शामिल होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा है, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब लागू हुआ था? तो यह लागू हुआ था अठारह सौ छप्पन में। सर्वाधिक किसका अगर पूछे विधवा पुनर्विवाह अधिनियम लागू कराने में सबसे अधिक किसका योगदान था? तो ईश्वरचंद्र विद्यासागर जी का था। सती प्रथा अगर पूछे कब बंद किया गया, कब बैन हुआ था? तो अठारह सौ उनतीस में। उस समय अगर पूछे भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? तो विलियम बैटिंग थे गवर्नर जनरल। और पूछे किसके प्रयोग से जो है सती प्रथा का अंत किया गया था? तो राजा राम मोहन राय जी के। नेक्स्ट है, पंडित भीमसेन जोशी का संबंध किस घराने से है? तो किराना घराने से ये संबंधित हैं। ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो ओलंपिक में पहली महिला जिन्होंने सिल्वर मेडल जीता था उनका नाम है पीवी सिंधु। इन्होंने रियो ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीता था जो कि 2016 में रियो ओलंपिक हुआ था। इसके बाद जो है टोक्यो ओलंपिक में जो हुआ था 2020 में इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। नेक्स्ट है, 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के समय भारत का गवर्नर जनरल किसे बनाया गया था? तो वही बात करते हैं कि अगर बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे, सॉरी बंगाल के प्रथम गवर्नर कौन थे? तो लॉर्ड क्लाइव थे। वहीं बात करें कि बंगाल के पहले गवर्नर जनरल कौन बनाए जाते हैं? तो ये बनाए जाते हैं वारेन हेस्टिंग। किस एक्ट के तहत? तो 1773 एक्ट के तहत बंगाल के गवर्नर जनरल कौन बनाए जाते हैं? तो वारेन हेस्टिंग बनाए जाते हैं। और इसी 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत जो है 1774 में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की जाती है। कहाँ पर? कलकत्ता में की जाती है। और इस सुप्रीम कोर्ट की अगर पूछे पहले मुख्य न्यायाधीश कौन बनाई जाती हैं? तो एलिजा इम्प्रे बनाए जाते हैं। और इसके बाद पूछे कि आज़ादी के बाद जो है सुप्रीम कोर्ट की कार्यवाही कार्य कब स्टार्ट हुआ था? तो 28 जनवरी 1950 को कार्य स्टार्ट हुआ सुप्रीम कोर्ट का। और अगर बात करें कि इस सुप्रीम कोर्ट के पहले सीजेआई यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन थे? तो हीरालाल जे कानिया जी थे। केशवानंद भारती केस कब हुआ था? तो यह 24 अप्रैल 1973 को हुआ था। अब तक जो है भारत की अगर पूछे सबसे बड़ी न्यायाधीशों की बैठक किस केस में हुई थी? तो केशवानंद भारती केस में हुआ था, जिसमें 13 न्यायाधीशों की पीठ बैठी थी। इस केस में कहा गया है कि संसद जो है संविधान के किसी भी भाग में संशोधन कर सकता है, लेकिन मूलभूत ढांचा में परिवर्तन नहीं कर सकता है। अठारहवां प्रश्न है, राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत करता है? तो 12 सदस्यों को मनोनीत करता है। और ये 12 सदस्य जो है इन चार क्षेत्रों से संबंधित होते हैं। पहला है समाज सेवी, कला, विज्ञान और साहित्य, इन सभी क्षेत्रों से संबंधित होने चाहिए।
नेक्स्ट हमारा है ओलंपिक में पहला पदक विजेता महिला का क्या नाम है? तो कर्णम मल्लेश्वरी जी हैं और इनका खेल पूछे कौन सा है? तो भारतोलक हैं। इन्होंने 2000 में जो सिडनी ओलंपिक हुआ था इसी में भारत की तरफ से पहला पदक जीतने वाली ये पहली महिला बनी है और इन्होंने कौन सा पदक जीता था? तो कांस्य पदक जीता था। पोर्टफोलियो सिस्टम जिसे कहते हैं विभागीय प्रणाली की शुरुआत किस अधिनियम से की गई थी? तो 1861 के एक्ट से पोर्टफोलियो सिस्टम की शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट हमारा है नीति आयोग की स्थापना कब होती है? तो 1 जनवरी 2015 को होता है। और नीति आयोग के अध्यक्ष अगर या फिर पूछे कि हेड कौन है तो पीएम होते हैं, जो वर्तमान पीएम होते हैं वही नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं। और उपाध्यक्ष पूछे पूछे कौन है वर्तमान में तो सुमन बेरी जी हैं। और नीति आयोग के सीईओ कौन है वर्तमान में तो बी वी आर सुब्रमण्यम जी हैं। नेक्स्ट है बाईसवां प्रश्न, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार को पाने वाले पहले भारतीय कौन है? तो विनोबा भावे जी रेमन मैग्सेसे पुरस्कार को पाने वाले पहले भारतीय हैं। और विनोबा भावे जी को पहले सत्याग्रही, पहले व्यक्तिगत सत्याग्रही के रूप में भी जाना जाता है। इन्होंने भूदान आंदोलन के, भूदान आंदोलन की शुरुआत करी थी, इसलिए भूदान आंदोलन के जनक कौन है? विनोबा भावे जी हैं। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार को जो है एशिया का नोबेल पुरस्कार भी कहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा है ओलंपिक में भारत ने पहला पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन है? तो ओलंपिक में भारत, ओलंपिक में भारत ने पहला पदक अगर जीतने वाले पुरुष पूछे कौन है तो यह है के डी जाधव। इनका खेल पूछे कौन सा है तो कुश्ती है। कुश्ती में इन्होंने पहला उन्नीस सौ बावन में हेलसिंकी ओलंपिक में जो है पहला पदक जीता था। और वो कौन सा पदक जीते थे? तो ये कांस्य पदक जीते थे। किसमें, किस खेल में? तो कुश्ती में जीते थे। ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न हमारा हो जाता है किस फसल को गोल्डन फाइबर कहा जाता है? तो जूट को जो है गोल्डन फाइबर कहा जाता है। जूट के उत्पादन में भारत का अगर पूछे पहला राज्य कौन सा है तो पश्चिम बंगाल है। आँख में प्राकृतिक रूप से कौन सा लेंस लगा होता है? तो आँख में प्राकृतिक रूप से उत्तल लेंस लगा होता है। निकट दृष्टि दोष जिसमें दूर की वस्तु नहीं दिखाई देती है, तो दूर, दूर की वस्तु ना दिखाई दे उसे कहते हैं निकट दृष्टि दोष। इसको दूर करने के लिए कौन सा लेंस प्रयोग किया जाता है? अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। जबकि बात करें दूरदृष्टि दोष में, इसमें जो है निकट की चीज़ें नहीं दिखाई देती, तो निकट की चीज़ें नहीं दिखाई देती इसे दूरदृष्टि दोष कहते हैं। इसमें किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। याद कैसे करेंगे? निकट दृष्टि अगर देखेंगे निकट के लिए निकट बड़ा है किसकी अपेक्षा? दूर की अपेक्षा, तो ठीक है, तो निकट बड़ा है दूर की अपेक्षा, तो निकट बड़ा रहेगा तो उसके साथ लेंस भी बड़ा रहेगा। अवतल में चार मात्रा है और दूर छोटा है तो दूर के लिए दूर छोटा है तो इसके लिए छोटा लगेगा। जैसे उत्तल, उत्तल में तीन मात्रा है, ठीक है, तीन अक्षर हैं, तो ऐसे आप ट्रिक से याद कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं कि लेंस की क्षमता अगर पूछे किसमें मापी जाती है तो डायोप्टर में मापी जाती है। नेक्स्ट है पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो अनाई मुडी है, ये आपको याद रखना है। अगर पूछे कि यह चोटी किस पहाड़ी में स्थित है तो अनाई मलाई की पहाड़ी में स्थित है। नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो दोदा बेट्टा है। नेक्स्ट है तानसेन को मियाँ की उपाधि किसने प्रदान करी थी? तो अकबर ने प्रदान करी थी।
नेक्स्ट है, किस आंदोलन के बाद महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था? तो चौरी चौरी घटना के बाद जो है असहयोग आंदोलन महात्मा गांधी जी ने वापस ले लिया था। और चौरी चौरा घटना पूछे कब घटित हुआ था? तो 5 फरवरी 1922 को हुआ था। चौरी चौरा अगर पूछे घटना कहाँ पर है तो यह गोरखपुर के उत्तर प्रदेश में है। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, रेडियम और पोलोनियम की खोज किसने की है? तो रेडियम और पोलोनियम की खोज मैडम क्यूरी ने करी है। रेडियो सक्रियता का मापन अगर पूछे क्या है तो बैकुरल या क्यूरी है। नेक्स्ट है, माई कंट्री माई लाइफ पुस्तक किसके है? तो माई कंट्री माई लाइफ पुस्तक है लाल कृष्ण आडवाणी जी को, लाल कृष्ण आडवाणी जी की, और अभी हाल ही में इन्हें भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया है। तो स्टूडेंट इस प्रकार से हमने अपने 10 करंट अफेयर क्वेश्चन, साथ में लल्लन टॉप प्रश्न और मेधांश सीरीज का पार्ट 10 जिसमें 30 क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ स्टूडेंट वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। कोई प्रॉब्लम अगर वीडियो में हो तो हमें ज़रूर बताएं। कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए आप सभी को प्यारा सा जय हिंद, जय भारत।